एवरीवन, तो कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में यार हम लोग बात करने वाले हैं प्लेसमेंट से रिलेटेड। काफ़ी सारे स्टूडेंट का प्लेसमेंट से रिलेटेड काफ़ी क्यूरी होता है, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और एक और चीज़ की अभी आपका प्रॉपरली जो है वीडियो हर एक दिन हर एक कंपनी के बारे में रिव्यू आएगा कि ये पार्टिकुलर जो कंपनी है उस कंपनी के अंदर क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, उसमें कितने राउंड्स होते हैं, कैसे आप राउंड को क्लियर करेंगे, इस जो हमारा मतलब कंपनी पार्टिकुलर कंपनी है इसके अंदर कौन-कौन से लैंग्वेज पूछे जाते हैं और कितना तक पूछे जाते हैं ये भी हम बताएंगे। साथ ही साथ आपके अंदर कौन सी ऐसी स्किल्स होनी चाहिए। तो पूरा का पूरा कहने का मतलब है कि आप जब उस वीडियो को देखोगे तो आपके अंदर जितने भी डाउट्स होते हैं वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे उन सभी स्टूडेंट का बेनिफिट होगा जो कि डिप्लोमा कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं, मैंने जो सी एस I T से हैं और जो सी एस I T से नहीं भी हैं, यानी अदर भी ब्रांच से हैं, उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आप अगर ग्रेजुएशन कर रहे हो राइट, तो भी आपका यहाँ पे हेल्पफुल होगा। अगर आपको कंप्यूटर साइंस यानी कहने का मतलब है कि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर आपको इंटरेस्ट होनी चाहिए, राइट। तो हर एक जो कंपनी होती है उसके बारे में रिव्यू देंगे बिल्कुल अच्छे से, क्योंकि अभी आप किसी भी जैसे यूट्यूब बड़े-बड़े जो क्रिएटर्स होते हैं उनके आ, वीडियो पे भी विजिट आप लोग करते होंगे तो वो बस ये बताते हैं कि आप लिंक्डइन पे जाओ, यहाँ जाओ, वहाँ जाओ और मैसेज करो, और उधर से आप लोग कितनों भी मैसेज कर लो, सरकारी नौकरी डॉट कॉम पे जाओ, कितनों भी कर लो, उधर से बहुत ही कम जो है रिप्लाई आते हैं। अगर आपने 100 मेल किया तो 100 में से हो सकता है कि वन जो है वो वापस आ जाए, मतलब रिटर्न उसका कोई मैसेज कॉल कुछ आ जाए, नहीं तो समझ लो कि 100% में 100% भी कभी-कभी नहीं आता है, ठीक है। तो मैं आज की इस वीडियो में ये तो नहीं बताऊंगा कि आपको जो है वो कैसे कंपनी तक पहुंचनी है आज की इस वीडियो में, लेकिन हर एक कंपनी के बारे में जब रिव्यू दूंगा तो वहाँ पे आपको किस तरह से पहुँचने हैं, साथ ही साथ जितने कंपनी का मेरे पास एचआर का नंबर है, मेल है, मैं उतने कंपनी के बारे में या उतने कंपनी का एचआर जो रिक्रूटर होते हैं उनका मेल, मोबाइल नंबर दे सकता हूँ, ठीक है। तो हर एक सीरीज के अंदर दूंगा, क्योंकि ऐसे दे दूंगा तो आपको पता भी नहीं चलेगा कौन कंपनी का है कौन कंपनी का नहीं है। तो जिस कंपनी का रिव्यू देंगे हम उस कंपनी का जो है आप सभी को ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर दे दूंगा। आप लोग अगर आप उसके कैपेबल हो, यानी आपके अंदर वो स्किल है, तो आप लोग जाकर उनसे बात कर सकते हैं, बात करके अपनी जॉब फिक्स करा सकते हैं। कहने का मतलब है कि आप लोग जैसे इंटरव्यू हो गया, एग्ज़ाम हो गया, ये सारी चीज़ें फिक्स करा सकते हैं। कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो कि ऑलरेडी उन पे आप लोग को विजिट करने हैं, एग्ज़ाम देने हैं और कुछ हफ्ते के बाद आपको ऑटोमेटिक जो है वो रिजल्ट शो हो जाता है। अगर आपका रिजल्ट जो है वो पास हुआ तो आप जा सकते हैं अपने जॉब के लिए, अगर नहीं हुए तो आप फिर से भी दे सकते हो दूसरे मेल आईडी से। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम शुरुआत करने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर बस आप सभी को इन्फॉर्मेशन देनी थी कि आप सभी लोग जॉब की सर्च कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लो, जिससे कि कोई भी नोटिफिकेशन आए तो आप सभी लोग को जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंच जाए, इस वीडियो को देखकर आप लोग अप्लाई कर सको। एक और चीज़ कि बहुत सारे ऐसी कंपनियां हैं जो कि तीन महीने चार महीने ट्रेनिंग के बाद जो है वो फिर से प्लेसमेंट लेती हैं। तो यहाँ पे लोगों को पता ही नहीं चलता। जैसे कि काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि साल भर में एक बार एक कंपनी जो है वो लेती है, ऐसा कुछ नहीं। बहुत सारे ऐसी कंपनियां हैं जो कि मेरे संपर्क में आए, मैं जानता हूँ, वो तीन तीन महीने की ट्रेनिंग अपने पास कराती है और कितने उसके अंदर स्पेस होते हैं, मतलब कितने लड़कों को लेते हैं, ये भी सारी चीज़ें पता है। तो वो भी हम हर वीडियो के अंदर रिवील करेंगे, ठीक है। यहाँ पे सारी चीज़ें रिवील नहीं करेंगे बिकॉज कि अभी मैं एक कंपनी के बारे में बात करूँगा, ऐसे हज़ारों कंपनियाँ हैं, तो हज़ारों कंपनियाँ के बारे में अगर बात करेंगे तो अलग-अलग हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी आप सभी को, जिसमें कि मैं ये बताऊँगा कि उस कंपनी के अंदर क्या-क्या पूछी गई थी मुझसे और क्या-क्या आपसे पूछी जाएंगी, आप किस तरह से वहाँ तक जा सकते हो, साथ ही साथ इसके अंदर आपको कैसे तैयारी करने हैं, कहाँ-कहाँ से आपको तैयारी करने हैं, ये सारी बातें बताएंगे।